हेल्फ फ्रेंट्स मैं हूं सन्माय प्रकाश और आप देखे हैं यूट्यूब चैनल सरकार जॉब न्यूज ये चार पांच और छे जनुवरी 2021 के पाकिस्तान को कबजा करने से रोक दिया था और भारत का कबजा मजबूत किया कहां पर बहुत इंपर्टन बात है तमिल भाषा संस्कृति को बढ़ावादे निकली किस के अंदर शाथ प्रदेश ने तमिल अकादमी की अस्थापना किये ऐसे कई और कोशन है सब पर बात करेंगे सबसे पहले इंपर्टन कोशन अध्रक की दो नई पर जातिया है हैड कियम मेचूक कानम और उमोमम तो उसकी खोज किस राज में हुई है अर्वनाचर परदेश जूरि सर्चर्स है शोद करता है उननों ने अर्वनाचर परदेश में इसकी खोज की है ओक और ये इनपरॉटन बात है इसका बादा दूह इंपहर्टन था दूँ हैड तुम जो ह ग्राफ भी मैं आपको दिखा जाता हूँ ओके तो जो डिसर्चर्स हैं उन्होंने ये खोजा है कहा के तो विस हरिष्ट मालाबार गार्डन और इस्टिटूट आफ प्लांट साइंसे कोजी कोड तो उसके जो डिसर्चर्स थे तो उन्होंने वहां पर इसकी खोज की तो कई तरह की प्रजाती हैं दो नई प्रजाती खोजी की अधरकी अगला कोशन बहुत इंपर्टेंट है परवतरोही करनल नरेंद्र बुलकुमार का निधन 31 दिसंबर 2020 को हो गया तो उन्हें कौन सा सम्मान मिला था आंसर होगा बी और सी दोनों यानि पदमिश्री और अ तो उहां पर भारत की पकर बनाया रखने के लिए करनल नरेंद्र बुलकुमार ने अहम रोल निभाया था कब 1984 में जो आपरेशन मेगदूत चला गया था उस समय उन्हें सीयाचीन में पकिस्तान के जो नापाक हरकते थे उसको रोकने के लिए अक्तर से भारती सेना के शेड के साथ ब्लकुमार के नाम और उनका जन्म गहा था 1933 में रावल पिंडी में जो पाकिस्तान में है ओके और 1953 में भारती सेन अकादमी देहरादून से कुमाउं रेजिमेंट में उन्होंने एंट्री की थी और सेना के अपसरों के मताबिक अगर हाई एंटिटूट वारफेर स्कूल के कमांडेंट के रूप में सियाचिन ग्लेशियर और वहाँ पर अभियान नहीं चला जाते तो सियाचिन पर पाकिस्तान का कपजा हो गया होता ऐसा जो आर्मी ऑफिसर से उनका ये कहना है तो कर्णन नरेंद्र ने उसके बाद नंदा दिवी चोटी पर भी तिरंगा फाराया था सियाचिन ग्लेशियर पर भारत को कपजा दिलाने में उनके जो बहादूरी है उसकी मिसालें दी जाती है और उनके निधन पर सेना ने ट्विट भी किया था जो आपने देखाई अब है अगला कुशन रहते हैं उससे पहले बदा दूँ कि 2020 का जनुरी से दिसम्बर तक का क मेहतरीन है और 432 पेज की किताब है काफ़े मोटी है एक एक टॉपिक को बढ़िया से समझाए गया है MCQ है 1500 से जादा ही है और हर MCQ के नीचे काफ़ी डिटेल में उसके बारे में समझाए गया तो आप देख सकते हो इस वीडिक डिस्क्रिप्शन में लिंक है अमेजन पे बुक अबलेबल है बेस्ट सेलर का खिताब भी मिल चुका है तो कि तमाम जो एक्जामनेशन सरकारी है जो भी जौब के उन सब में बेस्ट सेलर अभी चल रही है ओके और वैसे इसका PDF भी अबलेबल है इस वीडिक डिस्क्रिप्शन में अगला कोशन लेते हैं तमिल भाषा संस्कृति को बढ़वा देने के लिए किस केंदर शासित प्रदेश ने जनवरी 2021 में तमिल अकादमी में बनाई आंसर होगा दिल्ली सरकार के कला संस्कृत और भाषा विभाग ने देश की संस्कृति विवेदता जो है संस्कृतिक विवेदता देश की उसको बढ़ावा देने के लिए इस अकादमी की अस्थापना की है चार जनवरी 2021 को तो एक इंपर्टन बात है और उस अ केजरिवाल और उपर राजपाल कौन है अनिल बैजर अगला कुछन है वर्ष 2021 का T20 वर्ल्ल कप की मेजबानी किस देश को मिली है कौन से देश करेगा मुझे लगता है आंसर पता होगा सबको भारत है अभी यह चर्चा में है यह जो मेजबानी हो क्यों क्योंकि इसको लेक कर इंटरनेशनल किर्केट काउंसिल जो है ICC उसने BCCI से कहा है कि वो केंडर सरकार से टैक्स में पूरी तरह से छूट को लेकर बात करें टूर्णामेंट अक्टूबर 2021 में होना है ठीक है और भारत दूसरी बार T20 वर्ल्ल कप की मेजबानी करने वाला है इससे पले 2016 में यह टूर्णामेंट भारत में हुआ था तब वेस्ट इंडीज ने यह खिताब जीता था तो यहां पर BCCI और ICC के बीच में टैक्स को लेक 31 दिसंबर से पहले लेकिन फिर अभी तो वक्त भी बीद किया ओके दो मौके मिले थे दोनों मौके एक तरसे BCCI ने गवा दिये तो अब BCCI बोर्ट के सूतरों का ही कहना है जो न्यूज मीडिया में जो न्यूज आई है उसका मुताबिए कि ICC ने BCCI को फरवरी तक का तो मेजबानी चिनी जा सकती है या फिर एक बड़ी रकम यानि जो टोटल टैक्स जो बनेगा वो देना पर सकता है BCCI को ICC से ओके BCCI को देना परेगा ICC को ठीक है एक बटन बात है और ICC ने विकल्प के तौर पर UAE को चुन रखा है कि हम वहां भी करा सकते है जो T20 World Cup है तो अभी बाची चल रहे ये BCCI की केंच सरकार से वहां वेदन दे रखा है लेकिन वित मंत्रलम में लटका हुआ है ठीक है और खास बात है कि क्यों छूट मिले टैक्स की जब पूरा देश टैक्स देता है यह मेरी परसनल रहा है जब पूरा देश के पूरा देश के लोग टैक्स देते हैं तो क्रिकेटरों को क्यों छूट मिलने चाहिए और क्रिकेट के लिए क्यों छूट मिलने चाहिए भाई यह भी सवाल होता है और यह भी बात है कि BCCI जो के बीच में खीच तान चल रहा है अच्छा 2016 में भी टक्रा हुआ था ओके और उस वक्त आई सीसी ने कहा था कि उसको डेड़ सो से दो सो तीस करो रूपय का नुकसान हुआ था तो इस वार वो नुकसान नहीं जिलने को तियार है बी सीसी आई को करीब इटर्शन चल रहा है इसलिए थोड़ा बताया मैंने आगला कोशन लते हैं हिमाचल प्रदेश में बागवानी के लिए एशियाई विकास बैंक यानि एडी बी ने कितनी रकम के लोन को मजूर दी है आंसर गा दस मिलियन डॉलर होके एशिया डेवलोप्रेंट बैंक ने हिमा जो घरे लुए आए है उसका विस्तार हो अगला कोशन लते हैं अखिल भारतिय शत्राइज महासंग का अध्यक्ष किससे बनाए गया है आंसर गार डॉक्टर संजय कपूर ओके चार जन्वरी को फ्रेडरिशन की ऑनलाइन एलेक्शन हुआ उसका और उसमें डॉक्टर संज चुने गए हैं ओके अगला कोशन अंतराष्टी इया सेवा कैंद्र प्राधिकार बारत का है वो किस संगठञ का सही और इस बना किस अंतराष्टि संगठन अन्ट्र का आंशर होगा अंतराष्टिए प्रतिभूती संगठन यानि इने इंट्रेमेशन लागनार wealthy's commissions उपे उ अगला कोशन लेते हैं बैडमेंटन वर्ट फेडरेशन ने रूसी शट्लर निकिता खाकी मोव उन पर कितने साल का प्रत्मन्द लगा दिया आजसर गाँच साल अगला कोशन है कि राज्य मंत्र मंदल ने सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे हैं चात्रों को राज्य के एंजिनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में प्रुवेश में आरक्षन देने का फ़ैसला किया है आंसर होगा ओडिसा ओके ओडिसा सरकार ने 28 दिसंबर को ये प्रस्ताव पारित किया है विहाली में मुख मत्री है नवीन पतनायक तो उन्होंने तैकि वहां के जो स्टूडेंट है वहां के जो लोग है उनको एक तरह से कोटा मिल सके वहां के मेडिकल कॉलेज और इंजिन में पारित किया गया है आंसर होगा अमेरिका ओके यूएसे वहां की संसर में एक जन्वरी को ये एक्ट पारित किया गया है और उनके नाम से अब वहां पर स्कॉलर्शिप दिया जाएगा हाईर एजुकेशन जो करना चाहते हैं उनके लिए House of Representative के द्वारा पहले अधिने पारित किया गया था और अब अमेरिकी सीनेट ने एक जन्वरी को पारित कर दिया है तो इसकी चर्चा पूरी दुनिया में चल रही है मलाला यूसुफ जै नोबल प्राइज विजेता अगला कोशन लेते हैं विश्व ब्रेल दिवस कब मना जाता है वर्ड ब्रेल टे आंसरों का चार जन्वरी ठीक है चार जन्वरी को मना जाता है दिश्टी बाधित और दिश्टी हीन जो लोग है उनके अधिकारों के लिए एक तरह से मैसेज देने के लिए दिवस मना जाता है और ब्रेल जो लीपी है उसके भी विकास करने के ल लूई बेरेल जो है उनकी जैनती के रूप में ये है बेरेल का है बेरेल जो है वो हर अक्षर और संख्या का प्रतीक होता है जो इसको टच करके जो नेतरहीन लोग है वो पढ़ पाते हैं समझ पाते हैं अगला कोशिन प्रधामति नर्द मोदी ने चार जन्वरी 2021 को वीडिय मेटरोलोजी ओके ये कौन क्लेव और कांसिल आफ सांटिफिक एंड इंडेस्ट्रियल रिसाज नेशनल फिजिकल लिबरेटरी नियु डेली के द्वारा ये किया गया था है ओके 74 येर पूरे हो गया है तो उसी पर ये आज़ित किया गया है अगला कोशन भारत जो है वो व तो इससे समर्थित किस समुह का सह अंधिक्ष बना है आंसर होगा इसका एशिया सनरक्षित छेत्र ओके तीन साल के लिए भारत को सह अंधिक्षता दी गई है इसका थुरू अगला कोशन दे किस राज की विधान सभा ने इस आप डूइंग बिजनस अमेंड मेंड मेंड ब किया गया है और इस संशोदंग से आसम को केंदर सरकार से 0.25% एक्ष्ट्रा उधार मिल सकेगा निव इश्कों के लिए एक अनुकूल महौल बनाने की बात उसमें कही गई है और वहां प्रमान पत्र का जो रिन्यू होता है तो उसकी और लाइसेंसी को बहुत सारी जो काम कीजिए इस तरह की बात कहीए तो बिजनेस करने में आसानी करने का प्रावधान किया गया है तो बात हो रही है असम की वहां के मुखमत्री कौन है सरवर्णन सोनेवाल और गवर्नर कौन है जगदेश मुखी तो जोस्तों यह था इंपर्टेंट कारेंट फोर्स कैसा ल अब ही जो आपने देखा करेंट फोर्स उसका पीडियो फ्री में अबलेबल हो गया मेरे बगल में क्लिक कीजिए डाउलड कर लिए वैसे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी पीडियो पड़े हुआ है वहां भी आप देख सकते हो ले सकते हैं और हाँ जिन लोग ने सबस्क्राइब ने किया जरूर करना साथ बिले के दो मना मत भूला